हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम उड़ीसा के जो BhitarkanikaNationalPark है तो उसके लिए जो है अभी जो कि ख़तरा जो है वो उत्पन्न हुआ है, तो ये क्यों हुआ है और इससे निपटने निपटने का जो मतलब मार्ग जो है वो कैसा है, कैसे किस किस तरह से इसको मतलब ठीक किया जा सकता है और ये जो नेशनल पार्क जो है इसके बारे में थोड़ा सा हम इस वीडियो में जो है डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और प्लीज़ Like करना मत भूलिएगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का जो डिस्कशन है वो अभी हम शुरू करते हैं। तो अभी देखिए कि हाल ही में जो है कुछ पर्यावरण कार्यकर्ताओं के अनुसार जो है यानी कि एनवायरमेंटल एक्टिविटीज एक्टिविस्ट के पॉइंट आउट करने के वजह से जो है उनके अनुसार ब्राह्मणी नदी बेसिन से जो है ताज़े पानी के नियोजित पथंतरण के कारण उड़ीसा के जो भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान है उसके हेतु गंभीर खतरे की स्थिति उत्पन्न हो गई है। तो अभी इसका इश्यू क्या है तो थोड़ा सा उसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले जो है हम थोड़ा सा जो कि ये जो भितरकनिका जो ये जो राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि इसमें जो है भारत का दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है और ये जो है रामसर स्थल है। इसे जो है साल 1988 यानी कि 1988 में जो है भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान के रूप में घोषित किया गया था। भितरकनिका ब्राह्मणी, बैतरणी, धामरा और महानदी नदी प्रणालियों के मुहाने में स्थित है। ये जो है उड़ीसा के केंद्रपाड़ा जिले में है। ये उड़ीसा के बेहतरीन जैव विविधता वाले जो हॉटस्पॉट में से जो है एक है और अपने जो मैंग्रोव प्रवासी पक्षियों, कछुआ, मुहाना के मगरमच्छों तथा अनगिनत जो खाड़ियों के लिए जो है प्रसिद्ध है। ऐसा कहा जाता है कि यहाँ जो है देश के मुहाने खाड़े जल जो है उसके मगरमच्छों का 70% हिस्सा रहता है इस मतलब इसमें, और जिसका संरक्षण जो है साल 1975 यानी कि 1975 में शुरू किया गया था। तो संरक्षित जो क्षेत्र जो है भितरकनिका का प्रतिनिधित्व तीन संरक्षित क्षेत्रों द्वारा किया जाता है, जो इस प्रकार है: भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, भितरकनिका वन्यजीव अभयारण्य, गहिरमाथा समुद्री अभयारण्य। तो ये जो है भितरकनिका जो राष्ट्रीय उद्यान है उसके बारे में है। अब तो इसके बाद जो आता है ब्राह्मणी नदी, तो ये जो है पूर्वोत्तर ओडिशा राज्य पूर्वी भारत में एक नदी है। दक्षिणी बिहार राज्य में शंख और दक्षिण कोयल नदियों के संगम से बनी ब्राह्मणी 300 मील तक बहती है और ये जो है प्रायः दक्षिण दक्षिण पूर्व में बोनाईगढ़ बोनाईगढ़ और तालचेर से होकर बहती है तथा फिर महानदी की उत्तरी शाखाओं में जो है शामिल होने के लिए पूर्व को और मुड़ जाती है, जो जब मतलब जो तब पलमायरास पॉइंट पर बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। ये उन कुछ नदियों में से एक है जो कि पूर्वी घाट को काटती है और इसने जो है रंगोली में मतलब रेंगाली में जो है एक छोटी घाटी बनाई है जहाँ एक बाँध का निर्माण किया गया है। तो ये तो था जो कि ब्राह्मणी नदी और जो ये जो मतलब भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान। तो अभी जानते हैं इसके इश्यूज क्या है, इसके प्रॉब्लम्स क्या है। तो अभी इसके जो मुद्दे जो है उद्योगों के लिए अतिरिक्त जल आवंटन, जिससे कि समुद्र में ताड़े पानी के बहाव में कमी आने की संभावना है। ताज़े पानी के सामान्य प्रभाव में जो है कमी के कारण ऊपरी क्षेत्र में जो है खारे जल का अंतर्ग्रहण बढ़ जाएगा और ये जो है स्थानीय जो कि वनस्पति और जीवों के साथ साथ जो है ब्राह्मणी और खरसरोटा जो कि ब्राह्मणी की सहायक नदी है, नदियों पर निर्भर किसानों एवं मछुआरों की आजीविका को प्रभावित करेगा। तो उद्योगों के लिए जो है अतिरिक्त जल आवंटन, जिससे कि समुद्र में जो ताज़े पानी के जो बहाव में जो है उसमें अभी कमी आने की इसमें इसकी वजह से संभावना होती होगी, तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है। और मानव मगरमच्छ संघर्ष की जो घटनाएँ जो है उनमें वृद्धि हो सकती है, क्योंकि मुहाने पर जो है रहने वाले मगरमच्छ जो है मुख्य अभयारण्य क्षेत्र को छोड़ देंगे और लवणता बढ़ने पर ऊपर की ओर पलायन करेंगे। ठीक है, तो ये जो है बहुत बड़े बड़े मतलब इश्यूज है। मतलब इसका जो नमक का जो होगा वो बढ़ने की वजह से जो है ये वहाँ से मतलब भाग जाएँगे ना ये जीव, तो ये उससे मतलब इसके इस पे दिखाया गया है। तो अभी जो कि जल के बहाव में जो है पानी की जो बहाव जो है उसमें जो है कमी से मैंग्रोव में कमी आएगी और मैंग्रोव के बिना जो है गहिरमथा समुद्री अभयारण्य समुद्री रेगिस्तान बन जाएगा। भितरकनिका से जो है वित जो कि मतलब पोषक तत्व गहिरमथा समुद्री अभयारण्य में प्रवाहित हो जाते हैं, जो कि विश्व की सबसे बड़ी आबादी वाले ओलिव रिडल रिडले समुद्री कछुओं को नेस्टिंग निडन के लिए आकर्षित करता है। तो ये जो है ये मतलब इश्यूज है इसके।
तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। अगर हम फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल जो है उसको देखते रहिएगा। Like Share Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका ये जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्ड वर्क करने के लिए और ऐसे वीडियोस को आपके सामने प्रस्तुत करने के लिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस को जो है आप बनाने के लिए हमें बहुत ही रिसर्च और परिश्रम की ज़रूरत होती है। तो आशा करती हूँ हमारे परिश्रम को आप लोग सपोर्ट ज़रूर करेंगे और ऐसे ही हमारे वीडियोस को देखते रहेंगे। और कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्ड वर्क करने के लिए। So please keep supporting us and keep watching our videos, like, share and subscribe. Take care. जय हिंद।